नमस्कार, स्वागत आपका haryananews24 पे। मैं हूं munnalamba, मेरे सहयोगी विनय सिंधु के साथ। हम मौजूद आज charkhidadri में, और charkhidadri में हमारे साथ एक खास मेहमान मौजूद हैं। कुछ दिन पहले हमने एक इंटरव्यू किया था, जिन महानुभाव, जिन शख्स के साथ हम मौजूद हैं, उन्होंने कहा था कि बहुत जल्द ही पार्टी ज्वाइन करेंगे, जनता के बीच जाएंगे, अपने परिवार से, अपने कुनबे से, जनता से पूछेंगे, उसके बाद पार्टी ज्वाइन करेंगे। इन्होंने डेढ़ दो महीने का समय मांगा था, अब दो महीने से ज़्यादा का समय बीत चुका है। हम फिर मौजूद हैं narpendersheoran के पास। खास बातचीत में एडवोकेट हैं पेशे से और एक बार विधायक भी रह चुके बाढ़ड़ा विधानसभा क्षेत्र से। haryana प्रदेश में अच्छी खासी राजनेता में इनकी पकड़ भी रही है और ये राजनेता घराने से ही आते हैं कि उनके पिताजी भी कहीं ना कहीं यहाँ से सांसद विधायक रह चुके हैं। उसके बाद से लगातार राजनीति में ये सक्रिय रहे हैं। इन्होंने पार्टी ज्वाइन कौन सी की है ये भी इनके स-, बातचीत करेंगे, और पार्टी ज्वाइन की तो क्या सोच के की है, क्यों की है, क्या भविष्य है, ये भी आपके सामने बातचीत करेंगे। जनता के बीच जा रहे हैं तो जनता के बीच जाके इन्होंने क्या पूछा, जनता ने इनको कहा क्या, कौन सी पार्टी ज्वाइन कीजिए, ये भी बातचीत करेंगे। उसके बाद इनसे बातचीत करेंगे कि इस पार्टी में आपका भविष्य क्या है, क्या, ये भी जानेंगे। चुनाव बिल्कुल नज़दीक है, लोकसभा और विधानसभा दोनों साथ हो सकते हैं या अलग-अलग, लेकिन है नज़दीक चुनाव। सभी नेता कहीं ना कहीं भागे भागे घूम रहे हैं, कहीं ना कहीं अपनी जगह बना रहे हैं, जनता का मन टटोल रहे हैं। तो अब की बार बाढ़ड़ा विधानसभा क्षेत्र का ताज होगा किसके सिर, ये तो आने वाला समय बताएगा। तो आज खास बातचीत में मेरे साथ मौजूद है narpendersheoran साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे haryananews24।
जी, आपका धन्यवाद। और मैं भी आपके दर्शकों को अपनी तरफ से नमस्कार बोलता हूँ और आपका स्वागत है।
दो महीने से पहले आपसे बातचीत की थी हमने, और आपने उस समय कहा था अब मैं आपके कैमरे के सामने कुछ नहीं बताऊंगा लांबा साहब, मैं आपके पास दो महीने का समय लेता हूँ, उसके बाद बातचीत करेंगे कैमरे के सामने। तो आपने कहा था मुझे क्यों नहीं बता पा रहे, आपने कहा पहले मैं मेरे परिवार के पास जाऊंगा, बाढ़ड़ा विधानसभा घर घर, और बड़े-बड़े लोगों से, बुद्धिजीवियों से बातचीत करूंगा, उसके बाद मैं निर्णय लूँगा कौन सी पार्टी में जाऊंगा, और पार्टी में जाएंगे तो आपको ज़रूर बताएंगे। तो आपने पार्टी ज्वाइन की, उसमें हमारे पास फ़ोन आया था, लेकिन हमारा थोड़ा सा समय उस समय था नहीं, हम आपके पास नहीं आ पाए। तो अब पार्टी ज्वाइन कौन सी की है और आपकी जनता ने कहा क्या, आपके परिवार ने कहा क्या बाढ़ड़ा विधानसभा क्षेत्र?
लांबा साहब, मैं congress पार्टी का सदस्य हूं अब, और विधिवत रूप से 5 तारीख को मैंने दिल्ली में, अ, प्रदेश के अध्यक्ष श्रीमान udaybhan जी और प्रदेश में नेता प्रतिपक्ष श्रीमान भूपेंद्र सिंह जी हुड्डा और haryana से राज्यसभा के सदस्य deependerhooda, उनकी मौजूदगी में congress पार्टी विधिवत रूप से ज्वाइन की 5 तारीख को। और जैसा आपने प्रश्न किया था, मैं 7 जनवरी 2021 से लेकर लगातार अपने तमाम कार्यकर्ताओं के संपर्क में था और मैं उनसे राय कर रहा था, उनकी राय से ही मैंने अगला कदम रखना था। तो इस ढाई साल के अरसे में जब पिछली बार आपने इंटरव्यू किया था और आपने मेरे से पूछा था, तो मैंने कहा, इतना इशारा मैंने आपको दे दिया था कि भी मेरे लोगों का, अधिकतर लोगों की राय ये है कि मुझे कांग्रेस पार्टी के साथ जाना चाहिए। और haryana प्रदेश में जो लोकप्रियता मुख्यमंत्री के रहते हुए उसके कामों को देख के चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की और जिस सक्रियता से युवाओं में और प्रदेश में भी बहुत ही सक्रियता से deependerhooda जिस स्पीड से काम कर रहे हैं, udaybhan जी जिस हिसाब से कांग्रेस पार्टी को संभाले हुए हैं, तो ये पूरे प्रदेश में जो माहौल लोग देख रहे थे, तो तमाम मेरे लोगों का मेरी तरफ से ये कहना था कि भी आप वर्तमान नेतृत्व को स्वीकारते हुए कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कीजिए। और इसलिए मैंने विधिवत रूप से अपने पार्टी नेताओं से बात करके और पाँच तारीख को ये कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर ली। अब मैं उसमें अपना काम शुरू किया हुआ है।
श्योराण साहब, कांग्रेस को ही क्यों चुना? चौटाला पार्टी थी, jjp पार्टी थी, BJP पार्टी थी, आम आदमी पार्टी थी, निर्दलीय भी हो सकते थे, तो क्या इसमें जाने का आपका मकसद क्या था? क्या जनता ने पिछहत्तर प्रतिशत मोहर लगा दी कांग्रेस पे? आपके जो परिवार के कहते हैं मेरा परिवार है बाढ़ विधानसभा, तो आपके परिवार में लोगों से मिले हैं, गए हैं, तो क्या लोगों ने ये कहा आप कांग्रेस दोबारा ज्वाइन कीजिए?
देखिए, जहाँ तक पार्टियों की बात है, कोई पार्टी अछूत नहीं होती और पार्टियों की अगर नीतियाँ आप पढ़ोगे तो सभी पार्टियों की नीतियाँ अच्छी होती हैं। बात होती है उनके नेताओं की कितनी लोकप्रियता है। पिछले दिनों में मुझे लगता है, ये ऐसा मैं मानता हूँ, पिचहत्तर प्रतिशत नहीं पचानवे प्रतिशत या इससे अधिक भी अगर प्रतिशत मैं बोलूँ तो कांग्रेस पार्टी के पक्ष में गया है मेरे तमाम लोग। और उसमें शायद कारण राष्ट्रीय स्तर पर भी जिस दिन से राहुल गांधी जी ने जो पदयात्रा की थी और उसके बाद प्रदेश में भी जो सक्रियता लोगों में आई, या जो पिछला कार्यकाल चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा का था, तो मैं तो उस वक्त क्योंकि पार्टी का सदस्य नहीं था, पर कुछ सच्चाइयाँ ऐसी होती हैं जो सार्वजनिक रूप से स्वीकार करनी चाहिए। खास तौर से तीन बातें मैं चर्चा करूं, बहुत, क्योंकि इसमें समय लगाने की ज़रूरत नहीं है। एक तो जो सौ सौ गज के प्लॉट देने की जो योजना चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के कार्यकाल में हुई, उसका कोई तोड़ नहीं है। दूसरी जो बहुत ही बड़ी बात जो मैं सुनता हूँ एक समुदाय विशेष को, जो हमारे बुजुर्गों ने किसी समय में दान स्वरूप जो ज़मीन दी थी, जिसको धौली की ज़मीन बोलते हैं, ये एक इतना बड़ा, मैं कहता हूँ दूरदर्शिता, इतना एक बड़े विजन की बात चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की रही, उस कार्यकाल की रही उनकी, कि उन्होंने उसका मालिकाना हक दिया। और तीसरी जो बड़ी बात, किसानों की 1600 करोड़ का जो बिजली का बिल माफ़ किया। आप भी और मैं भी इस क्षेत्र से आते हैं जहां बड़े किसान आंदोलन हुए हैं। ये तीन ऐसे माइलस्टोन चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के कार्यकाल के रहे हैं जिनका कोई तोड़ है भी नहीं और होगा भी नहीं।
चलो, हमारे साथ nripendersheoran जी खास बातचीत में बने हुए हैं, एडवोकेट हैं, M A L L B, B A, M A, L L B सब डिग्रियां इनके पास है और पुराने ज़माने से ही ये काफ़ी अच्छे खासे एक एडवोकेट हैं और लगातार राजनीति में भी सक्रिय रहे हैं ये। हम करेंगे आप badhra विधानसभा क्षेत्र की बात आपका आपसे। अब मुझे ये बताइए, चाचा भतीजा की फाइट हो सकती है? वो कहते हैं ना, बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह, तो क्या बात है, इस फाइट में कैसे देखते हो?
आ, देखिए, राजनीतिक तौर पर वैसे तो सब कुछ संभव है, पर क्योंकि चुनाव की जहाँ तक बात है तो अभी haryana के विधानसभा की अगर हम बात करें तो कोई 14-15 महीने अभी बाकी है। अगर लोकसभा की भी बात करें तो अभी आ, मई में चुनाव अगर होगा तो भी 10-11 महीना बाकी है। तो इतनी दूर के समय में आप सीधे तौर पे अगर एक फाइट को लेके चलें तो ये तो मल्टी कॉर्नर फाइट होती हैं और दो ही पार्टी क्यों, पार्टियां तो चार पांच और भी हैं haryana में, तो सभी लोग चुनाव लड़ेंगे, किस पार्टी से कौन आएगा कौन नहीं आएगा। सच्ची बात तो ये है कि मैंने तो congress पार्टी जब ज्वाइन की उस वक्त जब मैं नेताओं के साथ दिल्ली में बैठा हुआ था तो एक बात थी और जो मैं दिमागी रूप से तैयार भी उस बात के लिए होके गया था कि चुनाव में, चुनाव के समय टिकटों के बारे में जो फैसले होंगे वो पार्टी करेगी और वो उस वक्त के सर्वे के आधार पर करेगी कि प्रदेश में या जिस क्षेत्र में भी लोकसभा हो चाहे विधानसभा हो, उस क्षेत्र की जनता किसको चाहती है। और मेरे ख्याल से दूसरी पार्टियां भी सर्वे के आधार पर ये सारे के सारे फैसले करेंगे। तो कब किसका किससे मुकाबला होगा इस बारे में तो अभी टिप्पणी करना मुझे लगता है समय से पहले की बात है।
अच्छा, मैं एक बात और जानना चाहूँगा, बाय the way Congress ने आपको टिकट, पहले एक बात जानना चाहूँगा, मेरे साथ nripendersheoran जी खास बातचीत में मौजूद हैं।
और ये सशक्त कैंडिडेट भी हैं, उम्मीदवार भी हैं, मानते हैं। badhra विधानसभा क्षेत्र दादरी में अच्छी खासी इनकी पहचान है, पकड़ है, इनका गृह क्षेत्र है, ये भी सही है। लेकिन कल तक nripendrasheoran किसी ज़माने में टिकट बांटने वाला था और आज टिकट मांगने वाला बना हुआ है, कैसा लग रहा है?
बांटने वाला या मांगने वाला की जो बात है, मैं क्योंकि पाँच तारीख को मैंने congress पार्टी ज्वाइन की है निश्चित रूप से, पर ये भी सच्चाई है कि चौदह दस दो हज़ार चार को haryana विकास पार्टी का विलय जब congress पार्टी में हुआ था और एक लाइन का जो रेजोल्यूशन chaudharybansilal जी की अध्यक्षता में हमने पास किया था और उसके बाद जो पत्र हमने एक लाइन के रेजोल्यूशन का तैयार किया, उसमें chaudharybansilal जी के साथ ही उनके नीचे मैंने हस्ताक्षर किए थे। उसके बाद बाकी कार्यकर्ताओं की, कि सुरेंद्र सिंह ने हस्ताक्षर किए थे, वो डॉक्यूमेंट सार्वजनिक है और हमने सोशल मीडिया पर भी उस डॉक्यूमेंट को चौदह दस दो हज़ार चार का वो जो था, श्रीमती सोनिया गांधी जी उस वक्त congress पार्टी की लीडर थी और उसकी लीडरशिप में हमने विश्वास प्रकट करते हुए तत्कालीन केंद्रीय संगठन मंत्री जनार्दन द्विवेदी जी को वो पत्र haryana विकास पार्टी की तरफ से मैं सौंप के आया था। चौधरी bhupindersinghhooda वहाँ मौजूद थे। अभी पाँच तारीख को भी udaybhan जी और चौधरी bhupindersinghhooda बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा कि हाँ मुझे याद है और आप वो पत्र जनार्दन द्विवेदी जी को दे के आए थे और congress पार्टी की तरफ से हम वहाँ मौजूद थे। तो इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी haryana विकास पार्टी में मेरा जो नेतृत्व के नाते से बेशक मैं युवा haryana विकास पार्टी का अध्यक्ष था, लेकिन उस पार्टी में मेरा अपना एक स्थान था। और यहाँ congress पार्टी में अगर आप ये देखें कि मुझे जो पत्र congress पार्टी की तरफ से मिला है वो ये मिला है कि दस दो दो हज़ार पाँच को जो मुझे पार्टी से छः साल के लिए निष्कासित किया था, उस पत्र को रिवोक करते हुए मुझे रीइंस्टेट किया है, यानी कि मेरी पार्टी में सदस्यता की बहाली, जो मैंने रिप्रेजेंटेशन में भी यही लिख के दिया था कि मेरी पुनः बहाली की जाए, मेरी बहाली उस समय से ही पार्टी ने मानी है। तो अगर आप पार्टी में सीनियरिटी की बात भी देखें तो पार्टी ने वो चीज़ भी स्वीकार की है। पर जहाँ तक बांटने की बात होती है टिकट की, तो राष्ट्रीय पार्टियों में टिकट तो केंद्रीय नेतृत्व तय करता है और प्रदेश उसकी सिफारिश करता है। और ये प्रदेश उस वक्त तक सर्वे के आधार पे हम सब लोग जो भी काम में लगे हुए हैं हमारे काम के आधार पर निर्णय करके और ये प्रदेश नेतृत्व जो सिफारिशें भेजेगा और उसके बाद केंद्रीय नेतृत्व जो तय करेगा, उसमें ससम्मान अगर पार्टी चुनाव लड़वाएगी तो उसमें पूरे ठोक के चुनाव लड़ेंगे और पार्टी के लिए तब तक हम काम कर रहे हैं बराबर। और इस बात की
अगर पार्टी ने नहीं लड़वाए तो?
आपको nripendrasheoran जी को साइड में कर दीजिए, उनकी जगह कोर और, और किसी कैंडिडेट को टिकट दे देते हैं, तो आपका रिएक्शन क्या रहेगा उस समय? चौटाला में जाएंगे, jjp में जाएंगे, आम आदमी पार्टी में जाएंगे या फिर bjp में जाएंगे? नृपेंद्र जी क्या रिएक्शन रहेगा, या फिर congress में ही रहेंगे? क्योंकि अक्सर नेता चुनाव के समय भगोड़े हो जाते हैं और देखो नेताओं की ज़ुबान की थोड़ी कदर कम होती है, जनता भी जानती है नेताओं की ज़ुबान मानते बहुत कम लोग। भाई नेता है और नेता को तो झूठ बोलने की आदत होती है और वो इतना रिएक्शन भी नहीं लेते और ज़्यादा गुस्सा भी नहीं होते नेताओं पे। भाई ये ठप्पा लगा दिया, नेता तो देखो झूठ बोलने वाले होते हैं, चलो जाने दो, साइड करो, तो क्या रहेगा?
आप मेरी स्टेबिलिटी की परीक्षा ले रहे हैं निश्चित रूप से, <laughs> क्योंकि जो पिछला इंटरव्यू आपने किया था उस वक्त और जिन लोगों ने भी वो सुना होगा दो महीने पहले का, तो वो सबको याद आ जाएगा कि मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो अपना निर्णय कुछ महीनों में या कुछ दिनों में या कुछ हफ्तों में या कुछ साल में भी बदल लेते हैं। मजबूरियाँ होती हैं। पंद्रह साल तक लगातार haryana विकास पार्टी में रहा और haryana विकास पार्टी का अंतिम पत्र जो congress पार्टी में मैंने कहा था वो मैं दे के आया उस वक्त के एआईसीसी के और राष्ट्रीय संगठन महामंत्री को। और उसके बाद जब मेरा यहाँ रास्ता बंद हो गया तो उसके बाद से लगातार, क्योंकि मैं भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुआ और मैं लगातार चौदह साल तक उस भारतीय जनता पार्टी के साथ इसलिए बैठा रहा कि मेरे लिए यहाँ congress पार्टी में जगह नहीं बन पा रही थी। congress के जो स्थानीय नेता हैं वो, वो जगह नहीं बनवा पा रहे थे कि मुझे छः साल के लिए, अ, जब, अ, पार्टी से एक्सपेल कर दिया गया था, उसके बाद मेरा तो एक्सपल्सन भी ग्यारह में पूरा हो जाता है और जिस व्यक्ति की वजह से मुझे एक्सपेल किया था वो व्यक्ति तो भारतीय जनता पार्टी में पिछले नौ साल से लोकसभा का सदस्य बना बैठा है। तो ये वर-, जी जी जी, तो वर्तमान नेतृत्व ने इस बात को समझा और इस बात को समझते हुए उन्होंने ये माना कि हाँ, इसकी सदस्यता चौदह दस दो हज़ार चार को जो haryana विकास पार्टी का मर्ज हुआ था और chaudharybansilal जी के साथ ही अपने हस्ताक्षर करके स्वयं अपने हाथ से वो पत्र, chaudharybansilal का पत्र श्रीमती सोनिया गांधी के नाम से जो प्रेषित था वो मैं दे के आया था।
चौधरी धर्मवीर सिंह।
तो वो स्थान मेरा इस congress पार्टी ने कम से कम बहाल किया है, तो मैं तो इसमें खुश हूँ। और congress पार्टी मुझे अगर योग्य उम्मीदवार समझेगी और योग्य उम्मीदवार भी किस चुनाव के लिए समझेगी, लोकसभा, विधानसभा, क्षेत्र जो भी तय करेगी, मुझे स्वीकार होगा। और अगर एक कार्यकर्ता के रूप में भी काम करना पड़ा तो मुझे अच्छा लगेगा कि मैं congress पार्टी का सदस्यता ग्रहण की है और एक congress पार्टी के कार्यकर्ता, एक सदस्य के रूप में मैं पार्टी के लिए काम करता रहूँगा। टिकटों के फैसले के दिन ये निर्णय होगा, लेकिन उस दिन भी मुझे स्वीकार्य होगा जो भी पार्टी निर्णय करेगी, इसमें किसी तरह की।
nripendrasheoran जी, <clears throat> चलो badhra विधानसभा क्षेत्र में जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं लगातार, पिछले काफ़ी वर्षों से आप वही उसी जगह से आते हैं। अगर आज chaudharybansilal जिंदा होते तो क्या nripendrasheoran को टिकट मांगने जाना पड़ता congress के दरवाजे पे? क्या कहेंगे इसको लेकर?
देखिए, मुझे लगता है कि जहाँ तक नज़दीकी की एक स्वाभाविक रूप से जो अपनी आत्मा स्वीकार करती है, मैं पाँच तारीख को जब चौधरी bhupindersinghhooda जी के साथ बैठा हुआ था, और मैं ही नहीं, बाई चांस उस दिन मैंने अपने कोई दो सौ कार्यकर्ताओं को सूचना दे दी थी कि दिल्ली पार्टी में ज्वाइन करने जाना है, और हमारे साथ दो सौ जो कार्यकर्ता थे और उनके साथ चौधरी bhupindersinghhooda जी ने भी, दीपेंद्र सिंह जी ने भी और udaybhan जी ने भी, जो सब लोगों के साथ ग्रुप फोटो खिंचवाया और देर तक खिंचवाया। तो मुझे जो आभास chaudharybansilal के साथ बैठ के होता था उसमें और udaybhan जी के साथ और bhupindersinghhooda जी के साथ और दीपेंद्र सिंह तो चलो हमसे भी उम्र में तो छोटे हैं।
टिकट के लिए मस्का मारी तो नहीं हो रही है?
ना, इसमें ये मस्का मारी की मेरी आदत भी नहीं है। और ये तो chaudharybansilal के साथ रहते हुए भी कभी मस्का मारी की बात नहीं हुई। सीरियस मामलों में chaudharybansilal जी के साथ स्टेज शेयर करते हुए भी मैं वो चाहे चौथे स्लैब की बात हो, चाहे ये मंडियाली कांड की बात कर रहा हूँ, आप उस क्षेत्र से आते हैं जहाँ मंडियाली में कांड हुआ था, चौथे स्लैब की बात मैंने badhra की जनसभा में chaudharybansilal की उपस्थिति में कही थी। और chaudharybansilal ने अपना भाषण शुरू हो गया, जिसमें बाद में एक हंगामा भी हो गया था, chaudharybansilal जी ने ये कहा था कि nripendrasingh उम्र में छोटा ज़रूर है, लेकिन इसने बात बहुत जिम्मेदारी से की है और ये बड़ी समझदारी से बात करता है।
चलो BJP सरकार, congress सरकार, फाइट आती रहती जाती, नेता बहुत आते चले जाते हैं। अब इन चार साल और दो महीने हो चुके हैं, लगभग चार साल से ज़्यादा का समय हो चुका है BJP सरकार को दोबारा से। तो इस दौरान nainachautala आपके विधानसभा क्षेत्र से आती हैं, उनके पुत्र भी डिप्टी सीएम हैं, तो आपकी न, अ, क्या कहता है आपका, मतलब क्या रिएक्शन है कि आपके badhra विधानसभा क्षेत्र में जो होना चाहिए था उस हिसाब से कुछ काम हुए? क्या भ्रष्टाचार खत्म हुआ? कानून व्यवस्था सही है? मूलभूत सुविधा सही है?
लांबा साहब, जिन चुने हुए लोगों के बारे में आपने पूछा, nainachautala, उनके पुत्र, ये सारी बातें, badhra विधानसभा की जहाँ तक बात है, एक बहुत बड़ा घपला यहाँ के ब्लॉक लेवल पर, जिसमें कुछ अधिकारी छोटे बड़े जिस लेवल के भी थे, उनका नाम भी आया था, उनकी जांच भी तथाकथित रूप से कहीं चल रही होगी। मैं एक एक करके अगर सैंपल के तौर पर बहुत लंबा हो जाएगा और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, अगर कल को हमारी सरकार आई, congress पार्टी की सरकार आई, और जांच अगर, अगर क्या उस वक्त जो जांच की जाएंगी, मैं कहता हूं बहुत बड़ी-बड़ी मछलियां, बहुत बड़े-बड़े मगरमच्छ जो आज के दिन फसलों के नुकसान के मुआवजे के रूप में करोड़ों रुपए की सरकार बैठ के प्रदेश के मुख्यमंत्री और दूसरे मंत्री जो दावेदारी करते हैं कि हमने इतना मुआवजा दे दिया, इतना मुआवजा दे दिया, यहाँ के लोगों में जिन लोगों को मुआवजा मिलना चाहिए था उन लोगों को मुआवजा नहीं मिला और मिली भगत से करोड़ों रुपया जो पिछले दरवाजे से, अब मेरी गिरदावरी उसके नाम, उसकी टोपी उसके सिर, उसकी टोपी उसके सिर, जो ड्रामा चल रहा है, ये सारी चीज़ों का खुलासा तो उस दिन होगा जिस दिन हम लोगों की सरकार बनेगी, जांच होंगी और उसमें मछलियां ही नहीं बड़े-बड़े मगरमच्छ फंसेंगे।
haryana प्रदेश में सबसे बड़ा घपला।
इतने बड़े यहाँ घपले घोटाले हुए हैं और निश्चित रूप से कोई बचना चाहे तो सरकार बदलेगी, जांच होंगी और सब लोग फंसेंगे, कोई बच भी नहीं पाएगा, ये भी मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। जिस हिसाब से haryana की सरकार आज जो, अ, बड़ी ताल ठोक के ये कहती है कि भी हमने ये कर दिया, हमने सुशासन ला दिया, हमने फलाना कर दिया, तो जिस हिसाब से ये जो यहाँ का एक, ये तो एक ब्लॉक के घोटाले की बात कर रहे हैं, हालांकि करोड़ों में है और पचासों करोड़ रुपए की तो बात उसमें पब्लिक डोमेन में है। ये एक छोटे से ब्लॉक में अगर 50 करोड़ रुपया डेवलपमेंट का एक जगह चला गया, एक मोरी में चला गया, इसी तरह से दुनिया भर का मुआवजे का कितना कितना सौ करोड़ रुपया यहाँ लोग तरस रहे हैं। और भी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन निश्चित रूप से आ, कहते हैं कि भी देर है अंधेर नहीं है, और अब वो समय दूर भी नहीं है जब समय बदलेगा, इनकी जांच होंगी और जांच होते ही साथ बहुत सारे लोग सलाखों के पीछे होंगे, निश्चित रूप से होंगे, इसको कोई नहीं रोक पाएगा।
जनता के बीच जा रहे हैं badhra विधानसभा में, कैसा लग रहा है? जनता अब रिस्पॉन्स क्या दे रही है? <laughs> आपके परिवार ने ये तो कह दिया आप congress ज्वाइन कर लीजिए, और उन, आपने congress ज्वाइन भी कर ली, चलो, लेकिन अब उनका रिएक्शन क्या, क्या कह रहे हैं?
मैं टचवुड, मैं जो बात बता रहा हूँ आपको कि एक समय में जब मैंने, मैं विधायक भी चुना गया था 1996 में, और प्रदेश में भी अच्छी उस वक्त हवा थी और हमारे ज़िले में भी अच्छी हवा थी। मेरे पिताजी विधायक होते थे, मैं लोगों के बीच में जाता था। उस वक्त भी मैं समझता था अच्छी लोकप्रियता थी और उस लोकप्रियता का परिणाम था कि आज तक का badhra विधानसभा का एक रिकॉर्ड मेरे नाम रहा है, जो मैं 28,000 से ज़्यादा वोटों से उस वक्त चुनाव जीता था। और मैंने टचवुड इसलिए कहा कि आ, जो आज मैं लोगों के बीच जा रहा हूँ या लोग मेरे से मिल रहे हैं, चाहे टेलीफोनिकली चाहे सीधे तौर पर, अब वो समय बदल गया, लोगों की एक दूसरे की नज़दीकी, सोशल मीडिया और दूसरे तरीके आ गए, मुझे नहीं पता। मुझे जो प्यार लोगों का अपनापन जो मिल रहा है, उन्नीस सौ छियानवे में जो मैंने अपनी आंखों से देखा उसे ज़्यादा मिल रहा है। मैं ये, ये मैं टच वुड करके बोल रहा हूँ
गुरु गुरु रह गया, चेला शक्कर बन गए। कल तक आपके नीचे दरिया बिछाते थे, आज वो गुरु बने बैठे हैं घंटाल, कैसा लग रहा है?
ना। इसमें देखो मैं बताऊं, मैंने हरियाणा विकास पार्टी से अपना करियर शुरू किया। हरियाणा विकास पार्टी में युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष के रूप में, और मैं हरियाणा विकास पार्टी की सरकार बनी थी उस दिन शाम को पाँच बजे से लेके, जब chaudharybansilal ने शपथ ली उसी दिन शाम को पाँच बजे की, मैं मुझे तारीखें वगैरह याद रहती हैं। और जिस दिन पार्टी का मर्ज हुआ चौदह दस दो हज़ार चार को, उस दिन तक मैं युवा का अध्यक्ष रहा। और मेरे युवा टीम में रहते हुए बहुत सारे साथी, मैं आज भी अगर कहूँ कि मैंने फरीदाबाद ज़िले का अपना युवा का जो अध्यक्ष बनाया था नैनपाल रावत, निर्दलीय विधायक हुए, हरियाणा विकास पार्टी का मेरी टीम का मेंबर था। इसी तरह से टाइम टू टाइम जो हरियाणा विकास पार्टी के युवा मोर्चे में रहते हुए जिन कार्यकर्ता साथियों को हमने उस वक्त आगे बढ़ाया था वो बहुत ऊंचे तक गए हैं। लेकिन आप जो गुरु गुरु रह गया और चेला चीनी बन गया, चेला चीनी बन गया जो शब्द आपने बोला है, मैं इसको उल्टा लेता हूं कि उस वक्त जो हरियाणा विकास पार्टी की युवा टीम के साथी जो आज भी जिनका दिलों से जुड़ाव मेरे साथ है, पूरे हरियाणा प्रदेश की बात कर रहा हूं, सिर्फ अपने क्षेत्र की नहीं, आज तो उनके बेटे भी, क्योंकि उन बातों को साल इतने हो गए कि उनके बच्चे जन्म लेके और 18 साल से ऊपर के हो गए, उनका भी वोट बन गया।
गुरु गुरु बन गया, चेला चेली बन गया।
तो आज तो आ, मेरे जो उस वक्त के साथी चेला और गुरु तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन मेरी टीम के जो मेंबर थे आज तो वो मल्टीप्लाई होके दो तीन गुना बढ़ गए, क्योंकि वो श्रम तो है ही है, उसके साथ ही उनके बच्चे भी उनकी प्रेरणा से और उनके संस्कारों से वो हमारे साथ खड़े होंगे। तो उस दिन जो मेरे पास टीम थी उससे मैं अपनी टीम को तीन या चार गुना पाता हूँ। मैं, मैं ये मानता हूँ।
मेरे साथ nripendrasingh sheoran जी बने हुए खास बातचीत में। शॉर्टकट शब्द मुझे ये बताइए, आपके पिताजी सांसद विधायक रहे, आप भी रह चुके, आपका भतीजा रह चुका, दो बेटे दोनों इंजीनियर। तो आज तक मैंने किसी भी डिक्शनरी में हिस्ट्री में यह नहीं देखा जिनका दादा पिता चाचा विधायक रह चुका हो और वो राजनीति से परे हों, उनको राजनीति का शौक नहीं हो। साहब ये राजनीति ऐसा चस्का है कि ये दर पीढ़ी दर पीढ़ी लगता रहता है। तो दोनों बेटी इंजीनियर हैं, उनको राजनीति का चस्का आपने लगाया नहीं, या वो चस्का लगाना नहीं चाहते, या वो राजनीति को अच्छा नहीं समझते, या फिर आपने कहा नहीं नहीं इससे दूर रहो आप, क्या वजह है? दोनों बेटे बाहर कैसे इस लाइन से? नहीं, हर माँ बाप चाहता है मैं विधायक हूँ तो इसके बाद मेरा बेटा विधायक बने, चाहे haryana की राजनीति में कोई पार्टी हो, सब देख लीजिए माहौल यही चल रहा है।
देखिए, आपकी बात बिल्कुल सही है और कहने को लोग इन चीज़ों को परिवारवाद भी बोलते हैं और भी बोलते हैं। मेरा ये मानना है कि ये बहुत ही नेचुरल है कि एक दुकानदार का बेटा दुकानदार करने की सोचेगा, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर होगा, एक वकील का बेटा वकील बनने की सोचेगा। तो राजनीतिक व्यक्ति के बच्चे भी राजनीतिक सोच रखेंगे, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन मेरे जो बेटे अभी अपने काम में बिजी हैं, वो ये मानते हैं कि अभी पापा जवान हैं।
ओके।
और निश्चित रूप से जिस दिन भी कोई ऐसी बात आएगी कि लगेगा कि अब मुझे रिटायर हो जाना चाहिए, ऐसा अगर कोई समय आया तो बच्चों को मैं काबिलियत के नाते से, एजुकेशन के नाते से, ज़माने की स्पीड के हिसाब से, क्योंकि मेरे ख्याल इस टेक्नोलॉजी से बड़ी कोई बात नहीं है, तो उस मामले में वो किसी से भी पीछे नहीं है और निश्चित रूप से अगर वो इस लाइन पर भी आए तो वो किसी भी रूप में पीछे नहीं रहेंगे। मुझे पक्का भरोसा अपने बच्चों के ऊपर।
तो उनकी इच्छा है राजनीति में आने की?
कुदरती बात है कि घर में जब चर्चाएं राजनीति की चलती हैं तो बच्चे इंटरेस्ट लेते हैं और इतना ही काफ़ी है। हमारे पिताजी के पास
अच्छा, चुनाव में दिखाई देंगे आपके चुनाव में वो?
हाँ, अगर पार्टी ने मुझे ये कहा कि मैं चुनाव लड़ूं तो मेरे बेटे बाकायदा से जनसंपर्क में मेरे साथ खड़े होंगे, दोनों के दोनों। और ये मैंने उनसे कमिटमेंट ली हुई है पाँच तारीख से पहले, ये भी आपको मैं बता दूं कि अगर चुनाव लड़ने की कोई बात आए, ये कोई बारह महीने बाद की बात है, बहुत दूर की, पर अगर चुनाव लड़ने की बात आए तो तुम्हें अपनी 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 कंपनी से दो दो महीने की छुट्टी लेके और यहाँ चुनाव में डट के खड़ा होना है। तो इस बात के लिए मैंने उनको एग्री करके और उसके बाद मैंने पार्टी ज्वाइन की है।
क्या बात है जी, बहुत अच्छी बात है। तो मेरे साथ अपने बातचीत, मेरे साथ nripendrasheoran जी बने हुए खास बातचीत में, और इन्होंने बेबाक तरीके से हमारे प्लेटफॉर्म पे बातचीत की है। अक्सर आते हैं, अच्छा लगता है। ये बगैर कोई लाग लपेट के देसी भाषा में सीधी स्पष्ट बात करते हैं। ये तो भविष्य के गर्भ में है, टिकट किसको मिलेगी किसको नहीं मिलेगी, लेकिन नरपेंद्र nripendrasheoran जी ने साफ कर दिया है कि congress से ही चुनाव लड़ेंगे। अब भविष्य में हम किसी पार्टी में कोई भी कहीं जाने की कोई इच्छा नहीं है, लास्ट समय तक congress में ही रहेंगे। और टिकट के लिए इन्होंने लोकसभा और विधानसभा के लिए जहां पार्टी उचित समझे उसके लिए ये इन्होंने कहा कि मैं तैयार हूं, बिल्कुल पूरी परफॉर्मेंस के साथ मैदान में उतरेंगे अगर पार्टी हमें आस्था जताती है तो। जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, हमसे बातचीत की, आपका आपने कीमती समय निकाला सर।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और आपके दर्शकों को भी मेरी तरफ से प्रणाम। और आप बहुत ही सीधे से प्रश्न पूछते हैं और उसमें तोड़ मरोड़ के जवाब देने की गुंजाइश नहीं रहती। तो मैंने भी आपसे जो आपने पूछा, मैंने दिल की गहराइयों से आपको अपनी सारी बातें आपके दर्शकों के लिए बोली हैं।
सभी बातों के साथ मैं munnalamba, मेरे सहयोगी विनय सिंधु के साथ haryananews24। नमस्कार, जय हिंद।